Hotel Raaz Mahal, episode 52 नई डायन। फिर एक अनहोनी होती है। रुद्र प्रताप सिंह, जो एक कोने में तब से खामोश बैठे हुए थे, वे अचानक से खड़े हो जाते हैं। उनकी निगाहें सिर्फ़ और सिर्फ़ विक्रम पर टिकी हुई हैं और उनकी नज़रों में विक्रम को लेकर बेहद ही गुस्सा भरा हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि अब उनके भाई आदित्य की आत्मा उनके शरीर पर हावी हो चुकी है और वहीं दोबारा से वही खंजर उनके हाथों में भी नज़र आने लगता है, जिससे बस कुछ ही देर पहले तक विक्रम के हाथों ने भी दरिंदगी दिखाई थी। रुद्र प्रताप सिंह को अपनी तरफ़ बढ़ता हुआ देखकर विक्रम उनके पैरों पर गिड़गिड़ाने लगता है, क्योंकि रुद्र प्रताप सिंह के रूप में उसे अपनी मौत साक्षात नज़र आ रही होती है। मुझे मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे माफ़ कर दीजिए, मैंने जो कुछ भी किया उसके लिए। लेकिन रुद्र प्रताप सिंह की आँखें उस वक्त जैसे गुस्से में अंगार उगल रही हो, और फिर देखते ही देखते खंजर के कई वार विक्रम रावत के जिस्म पर होते ही चले गए और उसकी चीख गूंजती ही चली गई। लेकिन hotel raaz mahal में हो रही चीखों के सामने इस दर्दनाक चीख का कोई मुकाबला ही नहीं है। और विक्रम को कई टुकड़ों में काटने के बाद अचानक से रुद्र प्रताप सिंह के हाथों से खंजर छूट के नीचे गिर गया और वहाँ उस पूरी जगह पर खून का सैलाब नज़र आने लगा। विक्रम रावत का खून। वहीं रुद्र प्रताप सिंह अगले ही पल नीचे ज़मीन पर गिर गया, क्योंकि उनके शरीर से उनके भाई आदित्य सिंह की आत्मा बाहर आ चुकी है। रुद्र प्रताप सिंह को गिरता देख विशाल दौड़ता हुआ उनके पास गया और उन्हें उठाकर संभालने लगा। वहीं दूसरी तरफ़ hotel raaz mahal का गेट खुला हुआ है और उस गेट से तेज रोशनी आ रही है। विशाल रुद्र प्रताप सिंह को गेट की तरफ़ दिखाता है, जहाँ उनका भाई आदित्य अपनी मौत का बदला लेने के बाद उस तेज रोशनी की तरफ़ बढ़ता जा रहा है। उस वक्त आदित्य की आँखों में आँसू हैं, लेकिन होठों पर एक हल्की सी हँसी भी शामिल है। अपने भाई को जाता हुआ देखकर रुद्र प्रताप सिंह भागते हुए जाते हैं और आदित्य को रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन विशाल उन्हें रोकते हुए कहता है, सर, कोई फ़ायदा नहीं है, आप उन्हें चाहकर भी नहीं छू पाएँगे, उन्हें मुक्ति मिल रही है। वहीं अपने भैया की तरफ़ आखिरी बार देखकर आदित्य सिंह उस तेज रोशनी के बीच विलीन हो जाता है। वहीं अपने भाई को जाता देख रुद्र प्रताप सिंह घुटनों के बल गिर जाते हैं और उनके आँखों से आँसू बहने लगते हैं।
वहीं विशाल रुद्र प्रताप सिंह को संभालते हुए उन्हें अपने गले से लगा लेता है और हौसला देते हुए रुद्र प्रताप से कहता है, आपका एक भाई चला गया तो क्या हुआ? मैं हूँ ना आपका दूसरा भाई। आप मुझे भी अपना भाई ही समझो। वहीं रुद्र प्रताप सिंह भी विशाल के गले लगकर खूब रोते हैं। ये सब देखकर दिव्या की आँखों में भी आँसू आ जाते हैं और विशाल रुद्र प्रताप सिंह को संभालते हुए खड़ा करता है और वहीं रुद्र प्रताप सिंह अपने आँसू पोंछकर विशाल से कहते हैं, तुमने मुझे अपना भाई कहा ना तो आज से मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ और ज़िंदगी में तुम्हें कभी भी मेरी ज़रूरत हो तो तुम मुझे हमेशा अपने पास खड़ा पाओगे। तुम बस मुझे बुलाकर देखना, मैं चला आऊँगा अपने छोटे भाई की मदद के लिए। विशाल मुस्कुराकर रुद्र प्रताप सिंह को कसकर गले लगा लेता है। वहीं थोड़ी देर बाद रुद्र प्रताप सिंह hotel raaz mahal के दरवाजे से निकलकर बाहर चले जाते हैं और एक आत्मा को मुक्ति दिलाने की खुशी और एक नया साथी पाकर विशाल और दिव्या के होठों पर हँसी नज़र आने लगती है। तभी घड़ी की सुइयाँ साढ़े तीन बजने का इशारा करती हैं और चारों तरफ़ आग लगने लगती है। हर तरफ़ चीखने और चिल्लाने की आवाज़ें गूंजने लगती हैं। विशाल और दिव्या एक दूसरे का हाथ पकड़े hotel raaz mahal से बाहर आ जाते हैं। मल्लिका शेखावत के घर पर कल रात जो कुछ भी हुआ था, उसकी वजह से दिव्या और विशाल काफ़ी ज़्यादा थक गए थे और इसीलिए दोनों अपने अपने कमरे में चैन की नींद सो गए। अभी दिन के बारह ही बजे हैं और अभी अभी दिव्या की आँख लगी है। तभी अचानक से उसे ऐसा लगा जैसे कोई उसकी चादर खींच रहा हो। दिव्या ने नींद में इस बारे में ज़्यादा नहीं सोचा और वापस अपनी चादर ओढ़कर सो गई। वो अभी ठीक से सो भी नहीं पाई थी कि तभी उसके सिरहाने रखा हुआ कांच का ग्लास अपने आप ज़मीन पर गिर गया और उसकी तेज आवाज़ से दिव्या के होश उड़ गए। एक पल को तो उसे समझ में नहीं आ रहा है कि यह सब हो क्या रहा है। वो हड़बड़ाकर उठकर अपने बेड पर बैठ जाती है। ये ये सब क्या हो रहा है? दिव्या ने धीरे से खुद से बड़बड़ाते हुए कहा। तभी अचानक से उसके बेड के ऊपर लगा हुआ लाइट बल्ब एक ज़ोर की आवाज़ के साथ अपने आप टूटकर चकनाचूर हो जाता है। कांच टूटने की आवाज़ की वजह से दिव्या काफ़ी ज़्यादा डर गई और उसकी चीख निकल गई। दिव्या को अपने पूरे शरीर में एक ठिठुरन महसूस हो रही है, जैसे कमरे का टेम्परेचर अचानक से बहुत कम हो गया हो। उसे अभी सांस लेने का भी मौका नहीं मिला कि तभी उसके कमरे की अलमारी के अंदर से कोई बुरी तरह से दरवाज़ा पीटने लगा। धाड़ धाड़। ऐसा लग रहा होता है जैसे कोई अंदर से बाहर आने की भरसक कोशिश कर रहा हो।
दिव्या ये सब देखकर काफ़ी ज़्यादा डर गई है। हर थोड़ी देर बाद वो आवाज़ बढ़ती जा रही है और उस आवाज़ को सुनकर दिव्या के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अचानक से तेज हवाएँ चलने लगी, खिड़कियाँ, दरवाजे ज़ोर ज़ोर से बजने लगे और कमरे में रखी चीज़ें खुद ब खुद हिलने लगी। ये सारे बदलाव देखकर दिव्या की घबराहट बढ़ गई और उसका दिल जोरों से धड़कने लगा। कौन है वहाँ पर? दिव्या ने घबराते हुए आवाज़ लगाई, मगर किसी ने भी कोई जवाब नहीं दिया। लेकिन तभी किसी लड़की की डरावनी हंसने की आवाज़ कमरे में गूंजने लगी और दिव्या तुरंत उठकर बैठ गई। उस आवाज़ को सुनकर ऐसा लग रहा है जैसे कोई लकड़ी के पट्टे के ऊपर ज़ोर ज़ोर से मार रहा हो। उसके कमरे में रखी हुई लकड़ी की अलमारी का दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजता जा रहा है, जैसे कोई वहाँ से बाहर आने के लिए बहुत ज़्यादा बेताब है। कोई अलमारी के अंदर से उस दरवाजे को बार बार पीट रहा है। ये देखकर दिव्या और भी ज़्यादा डर गई और उसका पूरा शरीर कांपने लगा। अपनी दहशत को काबू करने की कोशिश करते हुए दिव्या ने एक बार फिर पूछा, कौन है वहाँ पर? बाहर निकलो। इस बार भी कोई उसके सवाल का जवाब नहीं देता, बल्कि उस अलमारी का दरवाज़ा और ज़ोर ज़ोर से आवाज़ करने लगता है। दिव्या अपने आप को संभालती हुई धीमे कदमों से आगे अलमारी की तरफ़ बढ़ने लगती है। वो एक एक कदम बहुत ध्यान से रख रही है। वो अभी अलमारी तक पहुँच भी नहीं पाई है कि तभी उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे पीछे से किसी साय ने उसके बहुत नज़दीक आकर उसके कान में धीरे से उसका नाम फुसफुसाया हो। ये सुनकर डर के मारे दिव्या ज़ोर से चीख उठी। आ! उसने तुरंत पीछे मुड़कर देखा, मगर वहाँ पर कोई भी नहीं है। वो घबराकर चारों तरफ़ देखने लगी, मगर उसे कोई भी नज़र नहीं आ रहा है। दिव्या के दिल की धड़कनें इस वक्त बहुत तेज हो गई हैं। उसने अपने सीने पर हाथ रखा और एक गहरी सांस लेकर एक बार फिर अलमारी की तरफ़ बढ़ना शुरू किया, जिसके अंदर से अब भी ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें आ रही हैं। जैसे ही वो अलमारी के पास पहुँची, तभी अलमारी का दरवाज़ा अपने आप एक तेज आवाज़ के साथ खुल गया। ये देखकर दिव्या की हालत काफ़ी खराब हो गई और वो तुरंत दो कदम पीछे हट गई। अचानक से तेज चलती हुई हवा शांत हो गई और पूरे कमरे में सन्नाटा पसर गया। दिव्या की साँसें काफ़ी तेज चल रही हैं और इतनी शांति में वो अपनी सांसों की आवाज़ भी सुन पा रही है। वो कुछ देर तक अलमारी को ही देखती रही, मगर दिव्या की उसके पास जाने की हिम्मत नहीं हो रही। तभी अचानक से अलमारी के अंदर से एक लड़की बाहर निकली, जिसके लंबे बालों ने उसके पूरे चेहरे को बुरी तरह से ढका हुआ है। दिव्या ठीक से उसका चेहरा भी नहीं देख पा रही है। वो देखने में बहुत डरावनी लग रही है। उसके कपड़े काफ़ी गंदे और जगह जगह से फटे हुए हैं। उसे देखकर दिव्या इस कदर डर गई कि वो अपनी जगह से ठीक से हिल भी नहीं पा रही। तभी वो लड़की अलमारी से बाहर निकली और उसने अपने दोनों हाथों को आगे बढ़ाते हुए दिव्या के गले को कसकर पकड़ लिया। अपने ऊपर अचानक से हुए इस हमले की वजह से दिव्या सकपका जाती है। उस लड़की की पकड़ दिव्या की गर्दन पर इतनी मज़बूत है कि दिव्या ठीक से कुछ बोल भी नहीं पा रही। वो ठीक से अपने पैरों पर खड़ी भी नहीं हो पाती और नीचे ज़मीन पर गिर जाती है। छोड़ो छोड़ो मुझे। वो काफ़ी मुश्किल से उस लड़की से अपने आप को छुड़वाने की कोशिश करती है। दिव्या अपने दोनों हाथों से उस लड़की के हाथों को छुड़ाने की कोशिश कर रही है, मगर उसकी सारी कोशिशें इस वक्त नाकाम हो रही हैं। उसकी आँखें धीरे धीरे बंद होने लगती हैं और तभी वो अपनी सारी ताकत लगाकर उस लड़की को धक्का मारती है। दिव्या अपने घुटनों के बल खांसती हुई वहाँ से भागने की कोशिश करती है और बिना पीछे मुड़े सीधा अपने कमरे से बाहर भाग जाती है। वो सीधा विशाल के कमरे में गई और जाकर उसके कंबल में छुप गई। दिव्या अभी भी काफ़ी घबराई हुई है और उसकी साँसें और धड़कन काफ़ी तेज चल रही है। उसने कसकर कंबल को पकड़ लिया और उम्मीद करने लगी कि वो लड़की अपने आप कहीं गायब हो जाए। तभी विशाल ने दूसरी तरफ़ करवट ली और वो दिव्या को अचानक से अपने बिस्तर पर देखकर काफ़ी डर गया। वो दोनों एक दूसरे को देखकर चिल्लाने लगे और विशाल तुरंत अपने बिस्तर से उठकर खड़ा हो गया। विशाल ने अपने आप को संभालते हुए दिव्या से पूछा तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? वो, वो मैं वो, वहाँ पर घबराहट की वजह से दिव्या ठीक से जवाब भी नहीं दे पा रही। ये वो मैं वो मैं क्या लगा रखा है? सच सच बताओ तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? वहाँ पर वो है। दिव्या ने एक गहरी सांस लेकर जवाब दिया। वो ये वो कौन है? विशाल ने दिव्या से पूछा।
वहाँ पर वो लड़की है विशाल, वो बहुत खतरनाक है। उसके बाल बिखरे हुए हैं और वो बहुत डरावनी है। वो अचानक से मेरे कमरे में आ गई और उसने मुझ पर हमला कर दिया। मैं, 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 मैं बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचाकर यहाँ भाग आई। दिव्या ने विशाल से कहा। अरे यार! दिव्या की बातें सुनकर विशाल ने अपना माथा पकड़ लिया और कहा, इतने दिनों से हर रात तुम भूत और आत्माओं के बीच रहती हो और अब तुम्हें यहाँ पर आकर डर लग रहा है। अगर तुम इतने ही माचो मैन हो तो तुम जाकर उस लड़की को यहाँ से भगा क्यों नहीं देते? दिव्या ने विशाल से सवाल किया। अच्छा चलो चलकर देखते हैं तुम्हारी इस भूतनी को भी। और इतना कहकर वो दोनों दिव्या के कमरे की तरफ़ बढ़ गए। दिव्या विशाल के पीछे चल रही है और उसने विशाल की शर्ट को कसकर पकड़ा हुआ है। विशाल भी संभल कर आगे बढ़ने लगता है और एक ज़ोर की आवाज़ के साथ दिव्या के कमरे का दरवाज़ा खोल देता है, मगर वहाँ पर उसे कोई भी नज़र नहीं आता। वो अपने पीछे खड़ी हुई दिव्या की तरफ़ देखता है और गुस्से से पूछता है, अब तुमने किसे देख लिया? यहाँ पर तो कोई भी नहीं है। तभी दिव्या को हॉल के कॉरिडोर में वो लड़की नज़र आती है और उसकी आँखें दहशत में बड़ी हो जाती हैं। वो काफ़ी मुश्किल से विशाल को बताती है। वो, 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 वो देखो वहाँ हॉल में देखो वहाँ पर वो लड़की। विशाल तुरंत कमरे से बाहर आकर हॉल में देखता है, मगर इस बार भी उसे कोई नज़र नहीं आता। इसके कुछ ही देर बाद अचानक से एक हवा का झोंका दिव्या के बालों को ज़ोर से उड़ा देता है और जब वो डरकर तुरंत पीछे मुड़ती है तो उसे दरवाजे के पास वो लड़की नज़र आती है। वो लड़की अब भी अपनी लाल आँखों से दिव्या को ही घूर रही है, जैसे वो आज दिव्या की जान ही ले लेगी। वहाँ नहीं, उधर देखो, दरवाजे के पास। दिव्या ने तुरंत एक बार फिर विशाल को बताया। विशाल तुरंत से उस तरफ़ देखने लगा, लेकिन वो लड़की वहाँ से भी गायब हो जाती है। क्या तुम मुझे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रही हो? यहाँ पर कोई भी नहीं है और तुम ऐसे ही मुझे पूरे घर में घुमा रही हो। विशाल ने नाराज़ होते हुए दिव्या से कहा। इस बार दिव्या भी उसकी बात सुनकर नाराज़ हो गई और उसने अपने दोनों हाथों को अपनी कमर पर रख लिया। हाँ हाँ मैं तुम्हें ही तो बेवकूफ़ बना रही हूँ ना। मुझे तो शौक है इस तरह अचानक से नींद में चिल्लाने का और डर कर तुम्हारे कंबल में छुपने का। विशाल से बात करते हुए दिव्या को यह अंदाज़ा नहीं है कि वो लड़की कहीं और नहीं, बल्कि उसी के पीछे घर के बाहर वाली खिड़की पर खड़ी है। विशाल ने उस लड़की को देखा जिसके बालों ने उसके चेहरे को पूरी तरह से ढका हुआ है और उसे देखकर विशाल की हालत काफ़ी खराब हो जाती है। उसकी आँखें खुली की खुली रह जाती हैं और वो अपनी जगह से हिल नहीं पाता।
वहीं इन सबसे अनजान दिव्या विशाल के ऊपर गुस्सा किए जा रही है। हाँ हाँ अब चुप क्यों खड़े हो? कुछ बोलते क्यों नहीं? ये कबूतर की तरह बड़ी बड़ी आँखें निकालकर मुझे क्यों देख रहे हो? विशाल उसे चुप रहने का इशारा करता है और पीछे मुड़ने के लिए कहता है, मगर दिव्या कहती है, ये तुम ऐसे अजीब अजीब इशारे क्यों कर रहे हो? इसके कुछ देर बाद दिव्या को समझ में आता है कि विशाल उसके पीछे किसी चीज़ को देख रहा है और वो तुरंत काफ़ी डर जाती है। उससे पीछे मुड़ने की हिम्मत ही नहीं हो रही है। तुम रुको, मैं जाकर देखता हूँ। विशाल दिव्या से धीरे से कहता है और घर से निकलकर उसी लड़की के सामने खड़ा हो जाता है। विशाल को सिर्फ़ उस लड़की की आँखें नज़र आ रही हैं और कुछ भी नहीं। वो अचानक से विशाल के ऊपर हमला करने के लिए आगे बढ़ती है कि तभी एक तेज हवा का झोंका आता है और उस लड़की के बाल उसके चेहरे से हट जाते हैं। जैसे ही विशाल उस लड़की का चेहरा देखता है, उसके होश उड़ जाते हैं। उसे अपनी आँखों पर यकीन नहीं हो रहा कि ये और कोई नहीं, बल्कि वही है। तो क्या होगा कहानी में आगे? कौन है ये लड़की जो दिन के समय पर विशाल और दिव्या के पास आ पहुँची है? हालत बहुत खराब है, क्योंकि उन्हें भी वहाँ डर का एहसास हो रहा है। वहीं तभी एक और अनहोनी होती है। क्या होगा कहानी में आगे? कैसे बदला लेगी आदित्य की आत्मा विक्रम से? जानने के लिए सुनिए hotel raaz mahal, सिर्फ़ pocket FM पर।